जय अघोर हाड़ू। मेरे जितने भी साधक साधिकाएं भाई बहनें, सभी को मेरा प्रणाम स्वीकारो। मैं तांत्रिक साईदास आज आप सबके सम्मुख एक ऐसे उपाय लेके आया हूं जो आज तक फेलियर नहीं हुआ है, आज तक विफल नहीं गया है। क्या है उपाय? ये ऐसे ऐसे शिष्यों को मैंने दिया हूं जो सोना को भी छू लेते थे तो वो मिट्टी में तब्दील हो जाता था। ऐसे ऐसे शिष्यों को दिया हूं। समझ लो कि कितना बुरे किस्मत वाले इंसानों को या शिष्यों को मैंने ये उपाय करवाया हूं। ये उपाय तभी करना चाहिए आप सबको जब आप पैसों से बहुत ही ज़्यादा परेशान हो या आप मुसीबत से घिरे हुए हो, चाहे वो आपकी परिवार की मुसीबत हो, चाहे बाहर की मुसीबत हो, लोग आपको परेशान कर रहे, लोग आपको पैसों के लिए काफ़ी सारे ताना मार रहे, इस वजह से परेशान हो तो ये उपाय करना चाहिए। बेहद ही आसान सा उपाय है, बेहद ही आसान सा उपाय है। ये उपाय जिन जिन लोगों ने किए हैं आज तक वो खाली हाथ नहीं है, मतलब खाली हाथ नहीं बैठे, उनका इच्छा पूर्ति हुआ है। ये उपाय क्यों करना चाहिए? कोई भी इंसान परेशानी से घिरा हुआ हो, कोई इंसान का काम नहीं बन रहा हो, बार बार विफल हो रहे हो या बनते काम आखिरी मौके पे बिगड़ रहा हो, किसी भी किसी भी परेशानी हो, कितने भी बड़ा परेशानी क्यों ना हो, जो बटुक भैरव है वो इस परेशानी को हल करते हैं। बेहद ही आसान सा उपाय है, कोई भी कर सकता है, चाहे बच्चे, बूढ़े, औरत, बुजुर्ग, कोई भी कर सकता है, माताएं बहनें, हर कोई कर सकता है। एक छोटा सा उपाय आपके जीवन परिवर्तन कर सकता है। ये उपाय मैं आज तक अपने चैनल में नहीं डाला हूं, ये उपाय आज तक मैंने अपने चैनल में नहीं डाला हूं। मेरे एक खास शिष्य है अनिल कुमार, पंजाब से है। उनके परेशानियों को देखते हुए, पंजाब के फिरोजपुर से है वो, उनके परेशानियों को देखते हुए वो बहुत ही ज़्यादा परेशानियों से घिरे हुए हैं। कोई भी काम करने जाते हैं, ठीक काम बनने वाला है, आखिरी मौके पे काम बिगड़ जा रहा है। जिस जगह पे वो हाथ डाल रहे हैं वहां उनको नुकसान झेलना पड़ रहा है। मैंने जब इनकी सारे परेशानियां सुना तो मेरे आंखों से एक तरह का आंसू निकल गया। कारण मैं रोता नहीं हूं, लेकिन मन ही मन मैंने उस दिन काफ़ी रोया। और ऐसे परेशानियों से बहुत लोग घिरे हुए हैं, पैसों से परेशानी है, घर की झगड़ों से परेशानी है।
पैसों से परेशानी है, घर के झगड़ों से परेशानी है, हजारों तरीके के परेशानियों से लोग घिरे हुए हैं, बीबी बात नहीं मान रहा है, कोई भी परेशानी हो आपका, कितने भी बड़े से बड़े परेशानी क्यों ना हो, चुटकियों में दूर होगा। करना क्या है मैं बताता हूं। शुक्ल पक्ष की बुधवार की रात्रि को ध्यान से सुनिएगा, उपाय को पूर्ण विश्वास के साथ करना चाहिए। और आप किसी भी गुरु से दीक्षित क्यों ना हो, मान लो आपके गुरु जो भी है उनसे एक बार आज्ञा लेके कोई भी उपाय करना है कर लीजिएगा, ठीक है। ये बात को मेरा ध्यान रखिएगा और पूर्ण विश्वास से करना है। पूर्ण विश्वास यानी मैं ये उपाय करूंगा, मेरा काम सौ प्रतिशत बन जाएगा, ऐसे सोच के का उपाय को करना चाहिए। हाँ, तो ये उपाय कब करना है? शुक्ल पक्ष के किसी भी बुधवार के दिन ये उपाय करना है। करना क्या है मैं बताता हूं। दिन में बाजार जाइए, दस बेदाग नींबू ले आइए। क्या करना है? दस बेदाग नींबू ले आइए, एक लोहे के चाकू ले आइए। दो ही चीज का काम है ये, एक लोहे का चाकू, एक नींबू, मतलब दस नींबू एक लोहे का चाकू। आपको पता है दसों दिशा है, हमारे शास्त्र में दसों दिशा बताया गया है। दस तरह का दिशा होता है। चारों दिशा हो गया, उत्तर पूरब दक्षिण पश्चिम, मतलब पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, ऊपर नीचे छह हो गया। हर एक दिशा के बीच में एक कोण होता है, उत्तर पूरब कोण, ठीक है, दक्षिण पश्चिम कोण, इस तरीके के चार कोण होता है, चार दिशा होता है, एक नीचे एक ऊपर, दसों दिशा होता है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, <clears throat> शुक्ल पक्ष की बुधवार की रात्रि को एक चाकू लेना है, खुले आसमान के नीचे खड़ा हो सके ये उपाय करना है। हाँ, इतना ध्यान रखिए, कोई आपको रोकना टोकना नहीं चाहिए। हर कोई व्यक्ति चाहे तो अपने घर के छत के ऊपर कर सकता है, या कोई सुनसान जगह पे कर सकता है, या तो कोई खुले आसमान के नीचे ही करना है ये उपाय। दस बेदाग नींबू लाना है, किसी एक जगह पे खड़े हो जाना है, रात्रि कम से कम नौ दस बजे, ठीक है। ओम बम बटुकु भैरवाय नमः, क्या बोलना है? ओम बम बटुकु भैरवाय नमः। इस मंत्र को एक बार बोलना है, एक नींबू के ऊपर फूंक मारना है। दस में से एक नींबू उठा लेना है, उसके ऊपर ओम बम बटुक भैरवाय नमः बोल के फूंक मारना है, ऐसे करके फूंक मारना है। फिर लोहे के चाकू से उस नींबू को दो टुकड़े करना है, ठीक है, दो टुकड़े करना है। फिर एक दिशा में फेंकना है, पहले पूरब में फेंको या पश्चिम में फेंको, किसी भी एक दिशा में फेंको, उसके बाद पश्चिम में फेंको, उसके बाद उत्तर में फेंको, उसके बाद दक्षिण में फेंको, फिर चार कोण में फेंको। चारों जो कण होता है, उत्तर पूरब कोण, <clears throat> दक्षिण पश्चिम की कोण, ऐसे चारों कोण में फेंको। चार कोण और चार दिशा, आठ हो गया। फिर एक ऊपर एक नीचे।
एक ऊपर की ओर फेंक देना है, एक नीचे की ओर फेंक देना है। ऐसे करके दस नींबू को काट के पहले फूंक मारना है, मंत्र को पढ़ना है, नींबू के ऊपर फूंक मारना है, ठीक है। उसके बाद एक एक नींबू को काटना है, हर एक दिशा में एक एक को फेंकना है। दसों दिशा में दस नींबू को फेंक लेने के बाद मुंह, हाथ, पैर सब धो के सुकून से जाके सो जाइए। दूसरे दिन से आप अपने जीवन की बदलाव को देखने लग जाओगे। आप सोचोगे कि मेरे साथ ये क्या हो रहा है, मेरे सारे मुसीबत कहाँ चले गए, मेरे सारे परेशानी कहाँ चले गए। आप खुशी से झूम उठोगे, आपके हर वो काम बनने लगेंगे, जितने भी आपके जीवन की परेशानी था वो खत्म हो जाएगा। सारे बुरे किस्मत ख-, बुरे किस्मत एक पल भर में एक दिन के बाद दूर हो जाएगा। करना कभी ध्यान से सुनिएगा, शुक्ल पक्ष की बुधवार की रात्रि कम से कम नौ दस के बाद करना है। हाँ, गुरु से आशीर्वाद लेके करना है। आपकी जो भी गुरु है, गुरु जी मैं ये उपाय करने वाला हूं, मुझे आशीर्वाद दीजिए, ऐसे बोल के करना है, ठीक है। पूर्ण विश्वास के साथ करना है। क्या विश्वास? मैं ये कार्य करूंगा, मुझे सफलता मिलेगा। ये दो चीज धारण करना है अपने मन में। हाँ, इतना ध्यान रखिए, ये उपाय करते वक्त कोई भी रोके टोके नहीं। जब दस नींबू की बलि आप चढ़ाएंगे ना, तो आपकी हर वो मुसीबत, हर वो परेशानी उसी दिन ही खत्म हो जाएगा। फिर आप नया जीवन बिताने शुरू कर दोगे, एक अच्छे जीवन जो आपने कभी कल्पना नहीं किए थे। ये उपाय काफ़ी ताकतवर उपाय है। बटुक भैरव का ये उपाय काफ़ी ताकतवर उपाय है। मैंने बहुत ही कम लोगों को ये उपाय दिया हूँ। आज मजबूरन मुझे यूट्यूब पे छोड़ना पड़ रहा है, क्योंकि कई सारे लोग रोते हैं मेरे पास आके, तड़पते हैं, गुरुजी मैं जो भी काम करने जाता हूँ मेरे काम बनते बनते बिगड़ रहा है, होता ही नहीं है, मेरा किस्मत ही खराब है। उन लोगों को ये उपाय एक बार करना ही चाहिए। विश्वास ऐसा चीज होता है जो अच्छे से अच्छे काम को सफल बनाता है। कोई इंसान एक जी-, अपने जीवन में भगवान को कुछ लोग देख लेते हैं, कुछ लोग नहीं भी देख पाते, लेकिन पूजा जरूर करते हैं कि इसी विश्वास में वो पूजा करते हैं कि एक दिन मेरा काम बनेगा ही बनेगा। तो उसी विश्वास से ही आप मेरे दिए गए उपाय को करिए। हाँ, ध्यान रखिएगा, कोई भी मेरे जित-, जितने भी उपाय है, कोई भी उपाय मेरे से, मेरे चैनल में दिए गए कोई भी उपाय करने से पूर्व मुझसे आज्ञा लेके ही करिएगा, क्योंकि बिना गुरु, बिना गुरु आज्ञा के कोई उपाय काम नहीं करता है। क्योंकि मेरे गुरु प्रदत्त उपाय है, मेरे गुरु ने मुझे दिया था, मैं आप सबको दे रहा हूं, ठीक है।
एक खासियत ये है, जिन लोगों के जीवन में कोई परेशानी नहीं है तो वो लोग क्या करें, क्यों करें ये उपाय? ये उपाय करने के पश्चात वो लोग अपने इच्छा को बोल देंगे ना, तो ये इच्छा भी पूरा हो जाता है। समझ में आया? कोई भी आपकी इच्छा की ऐसे भी इच्छा क्यों ना हो, ये उपाय करने के पश्चात वो ये अपनी इच्छा को बता देंगे, हे बटुक भैरव जी मेरा फलाना इच्छा है, मेरे बेटे तरक्की करे, मेरा नौकरी लग जाए, मेरे परिवार सुख समृद्धि से रहे, कोई भी इच्छा बोलो, उस दिन के बाद दूसरे दिन देखोगी आपकी इच्छा पूरा हो जाएगा धीरे धीरे। ये इतना ताकतवर उपाय है, ठीक। बस ध्यान रखिएगा, विश्वास भरोसों के साथ ये उपाय काम करता है। गुरु आशीर्वाद होना जरूरी है, क्योंकि ये गुरु प्रदत्त उपाय है। मेरे गुरु ने मुझे दिया था, मैंने अपने कुछ खास शिष्यों को ही ये उपाय दिया था, सबको नहीं दिया हूँ। बहुत ही ज़्यादा मांग के चलते मैं ये उपाय दे रहा हूँ। जय घराड़ू, सभी को शुभरात्रि।